नमस्कार दोस्तों, एम्प्लॉय खबर चैनल के एक और नए वीडियो में आपका स्वागत है। हाल ही में दिल्ली के जंतर मंतर पर eps 95 pension धारकों के धरना प्रदर्शन के बाद सैकड़ों सांसदों का समर्थन eps 95 pension धारकों को मिला है। eps 95 राष्ट्रीय संघर्ष समिति के राष्ट्रीय अध्यक्ष कमांडर अशोक रावत जी के निर्देशानुसार NAC की केंद्रीय टीम ने दिल्ली में दिनांक सात आठ दो हज़ार चौबीस से नौ आठ दो हज़ार चौबीस तक एक विशेष अभियान के अंतर्गत पक्ष और विपक्ष के कई सांसदों से यहां पर मुलाकात की है, जिसमें सैकड़ों सांसदों ने अपना समर्थन जताया है। NAC का मानना है कि पार्टी प्रेम से ऊपर उठकर सत्ता पक्ष व विपक्ष के कई नेताओं ने eps 95 pension धारकों की न्यूनतम पेंशन वृद्धि के लिए हामी भरी है। NAC के द्वारा चलाए जा रहे विशेष अभियान के अंतर्गत NAC की तीन सदस्यीय टीम, जिसमें राष्ट्रीय महासचिव वीरेंद्र सिंह राजावत, राष्ट्रीय सचिव श्री रमेश बहुगुणा और महाराष्ट्र के NAC के नेता संजय पाटिल जी ने यहां पर कई लोगों से मुलाकात की और उन्हें eps 95 pension धारकों के पेंशन वृद्धि के संबंध में ज्ञापन भी यहां पर प्रस्तुत किए हैं। साथ ही कई सांसदों ने इस पर अपनी प्रतिक्रिया भी व्यक्त की है। नंदुरबार महाराष्ट्र के सांसद श्री गोपाल पाडवी, जो कि कांग्रेस पार्टी से आते हैं, उन्होंने कहा कि हमारी ओर से माननीय संसद छत्रपति साहू जी महाराज जी ने सदन में अपनी बात रखी है। हम एक दूसरे के संपर्क में हैं और आपको न्याय दिलाकर रहेंगे। वहीं पर लातूर महाराष्ट्र के माननीय सांसद श्री शिवाजी कालगे, जो कि कांग्रेस से आते हैं, उन्होंने भी कहा कि NAC के नांदेड़ अधिवेशन में उपस्थित नहीं रह सके, लेकिन हमारी शुभकामनाएं पेंशन धारकों के साथ है। हमारे क्षेत्र के सदस्य भी इससे प्रभावित है। पेंशनर्स की मांगों के मुद्दे पर हम पूरा प्रयत्न कर रहे हैं। भूतपूर्व राज्य मंत्री बक्सर बिहार से श्री अश्विन कुमार चौबे जी, जो कि भाजपा से है, उन्होंने ज्ञापन स्वीकार करते हुए कहा है कि काफ़ी दिनों से आपका मुद्दा प्रतिलंबित है, मैं मेरी ओर से पूरा प्रयत्न करूंगा। वहीं पर कानपुर उत्तर प्रदेश के माननीय सांसद श्री रमेश अवस्थी जी, जो कि भाजपा से है, उन्होंने कहा कि ज्येष्ठ नागरिकों से जुड़ा हुआ मुद्दा है। हमारे क्षेत्र कानपुर के eps 95 पेंशनर्स भी संघर्ष कर रहे हैं, जिनका हमें संज्ञान है। सरकार जल्द ही आप लोगों की मांगों पर ध्यान देगी, ऐसा मुझे पूरा विश्वास है। वहीं पर बालासोर उड़ीसा के सांसद तथा पूर्व राज्य मंत्री प्रताप सारंग जी, जो कि भाजपा से है, उन्होंने कहा कि आप लोगों के द्वारा दिए गए दस्तावेजों का मैं दो दिन में अभ्यास करूंगा, इसके बाद इस विषय को मुझे क्या करना है वह जो है उचित कदम उठाऊंगा। वहीं पर अमरावती महाराष्ट्र के सांसद श्री बलवंत वानखेड़े जी, जो कि कांग्रेस के हैं, उन्होंने कहा कि मेरी ओर से पूरा प्रयत्न करूंगा कि आप सभी का काम जल्द से जल्द हो। उत्तर मध्यम मुंबई महाराष्ट्र के सांसद श्रीमती वर्षा गायकवाड़ जी, जो कि कांग्रेस से है, उन्होंने कहा कि आपके विषय पर लगभग हम सभी की सहमति है, सरकार को आपका काम जरूर ही करना पड़ेगा। सांगली महाराष्ट्र के सांसद श्री विशाल पाटिल जी, जो कि निर्दलीय है, उन्होंने स्पष्ट शब्दों में कहा कि आपकी मांगें सही हैं, हम सभी लोग आपकी मांगों को लिए न्याय दिलाएंगे।
जब तक वृद्ध पेंशन धारक की मांगे मंजूर नहीं होती, तब तक हम भी चैन से नहीं बैठेंगे और सरकार को भी चैन से नहीं बैठने देंगे। बीड़ महाराष्ट्र के सांसद श्री बजरंग सोनवणे जी, जो कि राष्ट्रवादी पार्टी से है शरद पवार जी की, उन्होंने कहा कि आप वृद्ध पेंशनर्स को न्याय दिलाने में हम वचनबद्ध है। हलियाल उत्तर कन्नड़ यानी कि कर्नाटक के नौ बार के एमएलए रहे एवं प्रभावी नेता श्री रघुराम देशपांडे जी, जो कि कांग्रेस से है, उन्होंने भी एनएसी का ज्ञापन सौंपा। व माननीय देशपांडे जी ने कहा कि व्यक्तिगत रूप से जो भी बन सकेगा वह जो है पेंशन धारकों की मदद करेंगे। वहीं पर माननीय श्री राजेंद्र अग्रवाल जी, जो कि भूतपूर्व सांसद है मेरठ उत्तर प्रदेश से भाजपा के, उन्होंने भी एनएसी टीम ने जो मदद मांगी तथा जो ज्ञापन प्रस्तुत किया उस पर अग्रवाल जी ने बताया कि मेरी जानकारी के अनुसार eps 95 पेंशनर्स का विषय जोर शोर से चल रहा है, कुछ तकनीकी कारणों से विलंब हुआ है, मैं भी अपनी ओर से पूरी कोशिश करूंगा। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव संगठन B L Santosh ji NAC team ने मुलाकात कर उन्हें ज्ञापन सौंपा और बताया कि वर्ष 2012-13 से eps 95 pension धारकों का मुद्दा बीजेपी पार्टी ने उठाया था, कृपया इस विषय पर तुरंत ध्यान दीजिए। इस पर श्री संतोष जी ने कहा कि हमारी दृष्टि में यह महत्वपूर्ण विषय है, इस विषय का समाधान हेतु हमारी ओर से हम पूरा प्रयत्न करेंगे, क्योंकि यह विषय संवेदनशील है, वरिष्ठ नागरिकों से संबंधित है व लोगों के द्वारा सतत ध्यान में लाया जा रहा है। वहीं पर भूतपूर्व रक्षा राज्य मंत्री व eps 95 pension धारकों की आवाज को अखंडित सरकार तक पहुंचाने वाले माननीय सुभाष भामरे जी, जो कि भाजपा से है, उन्होंने भी एनएसी टीम से मुलाकात की व eps 95 pension धारकों के, के लिए जो वचन दिया था उसे जो है दोहराने के लिए यहाँ पर कहा और कहा कि मैं आपकी मांगों को मंजूर करवाने के लिए प्रयत्नशील हूँ। भिंड मध्य प्रदेश के सांसद श्रीमती संध्या राज जी भाजपा की, उनसे एनएसी टीम ने मिलने हेतु समय मांगा था, वह महोदय जी ने समय भी दिया था। एनएसी के राष्ट्रीय महासचिव वीरेंद्र सिंह राजावत जी ने उनसे फोन पर बात की। समय अभाव व संसद शुरू होने के कारण उनके बताए अनुसार माननीय महोदय जी के निजी सचिव कुणाल सोनी जी से विस्तार पूर्वक इस विषय पर चर्चा हुई। वहीं पर देवरिया उत्तर प्रदेश के माननीय सांसद शशांक मणि त्रिपाठी भाजपा के हैं, इनसे भी एनएसी टीम मिली व उन्हें भी ज्ञापन प्रस्तुत किया। ज्ञापन स्वीकारते समय माननीय सांसद महोदय जी ने भी कहा कि हम इस विषय पर हर संभव प्रयत्न करेंगे। वहीं पर eps 95 pension धारकों के कल्याण हेतु महाराष्ट्र के अधिकांश सांसद महानुभावों ने एक साथ होकर प्रयत्न करने का यहाँ पर जो है ठाना है। माननीय सांसद श्री धर्मशील माने जी से भी एनएसी की टीम ने मिलकर उनके प्रति आभार प्रकट किया है। माननीय संसद महोदय ने बताया कि eps 95 पेंशनर्स की मांगे जायज है व राजनीति से ऊपर उठकर इस मुद्दे को हल किया जाएगा। इसी क्रम में माननीय परिवहन मंत्री Nitin Gadkari जी से भी यहाँ पर जो है मुलाकात की गई है। वहीं पर वहीं पर eps 95 pension धारकों के शुभचिंतक श्रीमती Hema Malini जी से भी यहाँ पर मुलाकात हुई है। इसके अलावा जैसा कि आपको पता ही होगा, 31 जुलाई 2024।
को दिल्ली के जंतर मंतर पर eps 95 pension धारकों का धरना प्रदर्शन हुआ था। यहाँ पर महाराष्ट्र के 12 सांसदों ने अपनी उपस्थिति दर्ज कर अपना समर्थन दिया था और इसी मुद्दे को महाराष्ट्र के सभी सांसदों ने मिलकर इस पर जो है एक बैठक भी यहाँ पर ली थी। इसके अलावा लोकसभा में कई सांसदों ने अपना समर्थन eps 95 pension धारकों की इस समस्या को दिया है, जिसमें सांसद सुप्रिया सुले जी ने इसी वर्ष दो बार इस मुद्दे को यहाँ पर उठाया। वहीं पर केरल की कोल्लम सीट से सांसद श्री एन के प्रेमचंद्रन जी ने भी इस मुद्दे को सदन में उठाया। कोल्हापुर महाराष्ट्र से श्री छत्रपति शाहू महाराज जी ने इस मुद्दे को उठाया एवं एम शनमुगम डीएमके के सांसद ने भी इस विषय को सदन के पटल पर रखा है। इस तरह से eps 95 pension धारकों का यह मुद्दा धीरे धीरे गर्मा रहा है और तकरीबन इसी वर्ष 2024 की ही बात करें तो सैकड़ों सांसदों का समर्थन eps 95 pension धारकों की इन समस्याओं पर मिला है और सभी सांसदों ने आश्वासन दिया है कि जल्द से जल्द eps 95 pension धारकों का काम होगा। आपको क्या लगता है कब तक eps 95 pension धारकों की मांगे मंजूर हो पाएगी? और इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको कैसी लगी हमें जो है कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसके साथ ही आप पीए पेंशन सरकारी योजनाओं से जुड़े नए लेटेस्ट अपडेट और कर्मचारी पेंशनर्स से जुड़ी हर छोटी बड़ी खबर की जानकारी चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।